हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope you all are very well. प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे जो बीए का एंट्रेंस होता है, आर्ट्स एंड सोशल साइंस जिसमें आता है बीए आर्ट्स और सोशल साइंस, वो CUET। पहली चीज तो ये कंफर्म आप लोग हो गए कि CUET के अंतर्गत लेना है, लेकिन सभी यूनिवर्सिटीज अपना अपना इंफॉर्मेशन बुलेटिन, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्या एलिजिबल होंगे, कितने नंबर के एग्जाम होंगे, मेरिट लिस्ट कैसे बनाएंगे, ये सब वो अपना अपना तय करेंगे, क्योंकि फाइनली एडमिशन तो यूनिवर्सिटी में ही होना है। तो ये चीज क्लियर रहो कि फॉर्म आप CUET के वेबसाइट पे भरोगे, एग्जाम CUET के लिए दोगे, लेकिन आपको यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करना है और यूनिवर्सिटी में से कोर्स सेलेक्ट करना है। My dear students, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि फुल मार्क्स आपके कितने हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है BHU के लिए। अगर आपको DU और JNU के लिए वीडियो चाहिए तो अभी कमेंट करो, इसका अगला वीडियो वही आएगा। सिलेबस क्या होने वाला है और सब्जेक्ट क्या होगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं एक एक करके हम लोग तीनों चीजों को देखेंगे और समझेंगे काफी बारीकी से। ये BHU का ऑफिशियल वेबसाइट है, ये CUET official website है और ये CUET का प्रोस्पेक्टस है जो मैंने एक सवा घंटे की वीडियो बनाई थी, उसमें आपको सारी इंफॉर्मेशन इससे मैंने निकाल के दी है। लेकिन अभी आपको बात करना है किस पे, अभी बात करना है यूनिवर्सिटी सेक्शन में जाकर के BHU के रिगार्डिंग कि BHU ने क्या सिलेबस तय किया है। तो आपको ये जैसे ही आप cuet.samarth.ac.in खोलोगे, इसके अलावा मैं बता दूं फॉर्म कैसे भरना है, ये रजिस्टर पे जाके ये सब हमने पिछले वीडियो में बताया हुआ है। तो आप राइट साइड पे जाकर के और जब क्लिक करोगे ना यहाँ पे, तो वो वीडियो का लिंक हम दे दे रहे हैं आपको, वहां से देख लेना, ठीक है। तो आपका जो ये टेंशन है वो दूर हो जाएगा, समझ रहे हो आप लोग। तो कैसे फॉर्म भरना है वो हमने एक एक चीज बड़ी बारीकी से बताई है उस वीडियो में। 30 मिनट के बाद आपको देखोगे तो सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। हमें आना है यूनिवर्सिटी सेक्शन पे, ठीक है। यूनिवर्सिटी पे सारे यूनिवर्सिटी का लिस्ट यहाँ पे दिया हुआ है, इसमें सबका मिल जाएगा डिटेल, आप लोग भी देख सकते हो। बट BHU पे हमें क्लिक करना है, आप खुद से भी कर सकते हो। सबसे पहले BA honours क्या है, सोशल साइंस की क्राइटेरिया है। अब देखो इसमें आपके जो दिमाग में डाउट है ना कि क्या क्या डोमेन होंगे, तो पहली चीज इसको आराम से पढ़ो। The entrance test for UG program is a common test for all language, किसी भी भाषा के लिए ये कॉमन होगा। Candidate seeking admission to BA honours in BHU have to appear for CUET UG 2022. They are required to opt for section 1. क्या लिखा है my dear student, section 1। Channel को सब्सक्राइब करते जाना और वीडियो को लाइक करते जाना, क्योंकि सारी फ्री क्लासेज हमारी यहाँ चल रही है। इसके अलावा हमारी पेड कोर्सेज भी हैं, आपको दिख जाएंगी। लैंग्वेज टेस्ट सेक्शन 1 में जो लैंग्वेज टेस्ट है मैं अभी दिखाऊंगा आपको। और सेक्शन 3 मतलब डोमेन का इसमें कोई बात ही नहीं है, कोई जिक्र ही नहीं है। तो सेक्शन 3 हो गया जनरल टेस्ट और सेक्शन 1 हो गया लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश। इसके अलावा कोई लैंग्वेज भी BHU entertain नहीं करेगी। Who will not appear in the both the section सेक्शन का नाम दिया है, will not considered at admission in BHU। अगर ये आप दोनों नहीं करोगे ना तो आपका मेन यही दोनों है, आपको एडमिशन के लिए एलिजिबल नहीं माना जाएगा। फिर और क्राइटेरिया क्या है, 10+2 यानी 10+2 आप पास होने चाहिए, ठीक है। बीए इकोनॉमिक्स के लिए स्पेशली दिया हुआ है कि उसके एक सब्जेक्ट में मैथ होना चाहिए। आपका एज कितना होना चाहिए, 22 साल, 1 जुलाई 2022 तक, ये आप काउंट कर लेना, मतलब कि 2 जुलाई 2000 साल के बाद आपका जन्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये नहीं आता है यहाँ पर 22 साल तक, ठीक है। ये समझ लेना आप 22 साल हो, मतलब 22 साल के पहले हो तो भर सकते हो, 22 साल के बाद होगे और तो नहीं भर पाओगे, ठीक है। Based on the merit list, ठीक है, based on the merit obtained by a candidate in allotment of honours. अब जो इन दोनों सब्जेक्ट में आप नंबर पाओगे, और एक क्वेश्चन कितने मार्क्स का है, 5 मार्क्स का। निगेटिव कितने हैं, निगेटिव कितने हैं बताइए, ये कहाँ आपको मिलेगा, ये इसमें बताया गया है ना, आपने पिछला वीडियो देखा होगा तो उसमें क्लियरली ये लिखा हुआ है, ठीक है। इसमें मैं डिस्कस कर चुका हूं तो आपको ये मैं दिखा रहा हूं बस, ये कहाँ दिया हुआ है आपको मिल जाएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन है, सिंपल समझो, 5 नंबर का, अगर एक गलती करते हो तो आपका 1 नंबर कटेगा, ठीक है, यानी 20% निगेटिव मार्किंग हो गया। इसके हिसाब से आपके मेरिट लिस्ट बनेंगे। Following honours subject would be made at the time of counselling. आपको ऑनर्स में इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस। तो अब जो बच्चों के दिमाग में हो रहा था ना कि सर हमें पॉलिटिकल साइंस लेना है अगर, तो क्या हमें डोमेन में पॉलिटिकल साइंस लेना पड़ेगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, समझ गए आप लोग। सिर्फ आपको 2 ही एग्जाम देना है, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, ये कंफ्यूजन दूर कर लो। BLLB के बच्चों के लिए हम लोग लेके आएंगे अभी तुरंत, घबराइए नहीं आप लोग, ठीक है। बट बीए वालों का और BLLB का बनाऊंगा एक साथ तो खिचड़ी हो जाएगा, फिर अलग अलग सबका दिया हुआ है। फिर हम लोग बीए आर्ट्स देख लेते हैं, बीए ऑनर्स आर्ट्स। इसमें भी बीए ऑनर्स आर्ट्स के लिए अपीयर देखो यहाँ सब चीज सेम है, ठीक है, ये चीज सब में सेम है। यहाँ लैंग्वेज सेक्शन 1A देना है हिंदी और इंग्लिश, और सेक्शन 3 देना है, सब कुछ सेम है। अब इन दोनों में जो नहीं होगा उनको एडमिशन के लिए नहीं माना जाएगा। बाकी उम्र भी सेम है 22 साल, 2 जुलाई 2000 वाला जो क्राइटेरिया है वो है। अब इसमें जो based on the merit obtained by a candidate in allotment of honours under BA honours in the following honours, अब नीचे जितने भी लिखे गए ना इतने ऑनर्स आपको आर्ट्स में दिए जाएंगे, सिर्फ यही दोनों परीक्षा देना है। तो आसान हो गया ना। अगर आपको पेड कोर्स भी लेना है तो नंबर आपको स्क्रॉल हो रहा है, उस पर WhatsApp करो, सामने आपको जो नंबर WhatsApp दिख रहा है ना उस पर करोगे। बहुत सस्ती है हमारी पेड कोर्स, 1250 रुपये हमने रखा है, 50% डिस्काउंट अभी चल रहा है, आप आराम से ज्वाइन कर सकते हो। Arabic, Bengali, Hindi, Kannada, Maithili, Persian, Pali, Sanskrit, Tamil, ये सब लैंग्वेज हो गए। इसके अलावा ancient Indian history, culture and archaeology, ये मेरा सब्जेक्ट है, history of art, philosophy, linguistic, geography, Mathematics, statistics, tourism and travel management, ये आपका सब्जेक्ट है। इकोनॉमिक्स चूंकि वहां भी आता है, और महिला महाविद्यालय के कुछ कोर्स है, जैसे कि आपको बंगाली, हिंदी, उर्दू, ये सब महिला महाविद्यालय में मिलेंगे। ये सब अलग अलग कॉलेजेस हैं जिनका एडमिशन तो एक ही होता है, लेकिन वो अगर रैंक अच्छा आएगा तभी मेन कैंपस मिलता है। हालांकि MMV यानी महिला महाविद्यालय ये मेन कैंपस में ही है, ठीक है। ये सब सब्जेक्ट हैं। स्टूडेंट्स है who have offered EMS group कहते हैं, economics, mathematics and statistics are subject to combination of 1 to 4 semester will be allowed for BA honours in economics. EMS जो लोग है उसको ऑनर्स में इकोनॉमिक्स की डिग्री दी जाएगी। For such student 10 seats will be available at economic honours level, only offered to the subject as per the faculty member in the concerned subject. ये आपको ध्यान रखना है। तो कुछ चीजें क्लियर हो गई आपके सामने। अब हम लोग बात करते हैं कि अभी तक हमने क्या क्या सीखा। हमने ये सीखा, पहले आपको मैं दिखाता हूं कि हमने बात शुरू कहां से की थी। बात हमने शुरू किया था एलिजिबिलिटी क्या होगा, देख लिया आपने, 22 साल एलिजिबिलिटी है, 22 साल से ज्यादा मत होना। आर्ट्स सोशल के सब्जेक्ट भी हमने देख लिए, ठीक है। CUET पे फॉर्म भरना है cuet.samarth.ac.in पे, और BHU ने अपना एलिजिबिलिटी दे दिया, मतलब BHU चाहिए तो ये फॉर्म आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा यूनिवर्सिटी में। सब्जेक्ट कौन कौन सा, सेक्शन 1 एंड सेक्शन 3, ठीक है। सिलेबस क्या है, अब सिलेबस पे हम लोग बात करेंगे। मेरिट लिस्ट भी हमने देख लिया। तो my dear, syllabus पे बात करने के लिए आपको कहाँ चलना पड़ेगा, सिलेबस आपको यहाँ है। देखो आप यहाँ से भी जा सकते हो, आपको यहाँ सिलेबस सेक्शन भी है, यहाँ से भी आप देख सकते हो। देख लो हर चीज का सिलेबस है कि नहीं है, ठीक है। बट ये किसका सिलेबस है, यहाँ लीगल स्टडीज का अलग से सिलेबस दे दिया है, डाउनलोड भी कर सकते हो आप। ये सिलेबस है जो डोमेन का है, मेन का सिलेबस उन्होंने पहले ही दे दिया है। तो हमें किसकी जरूरत है, हमें जिसकी जरूरत हो भाई उसकी, यानी कि हिंदी और इंग्लिश की। तो लैंग्वेज हिंदी या इंग्लिश लोगे तो सेक्शन 1A आएगा, प्लस इसमें से आपको जो जरूरत है सिर्फ हम वही देखेंगे। दूसरा हो जाएगा कि इसमें अगर इंग्लिश लेते हो या हिंदी तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, मतलब हिंदी में उसे कहते हैं गद्यांश और इंग्लिश में कहते हैं कॉम्प्रिहेंशन। सिंपल समझो, antonym, synonym, one word substitution जो हम पढ़ाने वाले हैं इंग्लिश पे, और हिंदी की हमारी प्लेलिस्ट है। देखो हिंदी और इंग्लिश दोनों की प्लेलिस्ट है, अगर उतना आप कर लेते हो ना तो BHU में एग्जाम में कोई आपको नहीं रोक सकता। इंग्लिश की प्लेलिस्ट का लिंक है और हिंदी का, दोनों का लिंक है डिस्क्रिप्शन में। आपको प्लेलिस्ट थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा, 40 क्वेश्चन आएगा, 50 में से करना है, 45 मिनट आपको यहाँ मिलेगा। तो अब बात करते हैं कि कितने देर का आपका एग्जाम होगा। तो कितने देर का एग्जाम हो जाएगा, 45 मिनट का ये, और हम लोग देख लेते हैं सेक्शन 3 जो है यहाँ पे, ये कितने देर का है, 60 मिनट का। तो आपका कुल एग्जाम निपट जाएगा 45 प्लस 60, यानी कि कितना मान लूं मैं, जोड़ मेरा कमजोर है बताना, 105 मिनट, तो 1 our and 45 minute, ठीक है। या तो 105 मिनट्स कह लो या 1 आवर 45 मिनट कर लो। ये मैंने जोड़ा इसलिए कि आपको मिनट्स पता हो, इतने में आर्ट्स का कंप्लीट हो जाएगा।
आपको और क्या डिमांड है प्लीज कमेंट करिए, हम विद इन 10 मिनट्स आपको रिप्लाई करेंगे। विद इन 1 मिनट भी कभी कभी रिप्लाई मैं करता हूं, आप भी जानते हो। अब सेक्शन 3 का सिलेबस बता दो क्या होगा भैया। जनरल नॉलेज जीके पूछेंगे, जीके की प्लेलिस्ट है, एकदम पढ़ डालो। शाम में 7 बजे हम आते हैं पढ़ाने और सुबह 7 बजे भी आते हैं पढ़ाने। ये दोनों क्लास मिस किए तो रिजल्ट नहीं होगा, बोल्डली बोल रहा हूं, नहीं होगा, क्योंकि ये मास्टर वीडियोज आती हैं। एमसीक्यू बेस्ड होगा। करंट अफेयर्स <coughs> सुबह 7 बजे हम लोग पढ़ते हैं। General mental ability, math reasoning, quant section आएगा, कैलकुलेशन बेस्ड होगा, सिंपल एप्लीकेशन। क्या लिखा है यहाँ पे? सिंपल। तो ज्यादा होशियार सिंह नहीं बनना है, सिंपल पढ़ना है जो आपके काम का हो। पूरा इतना समय नहीं है कि पूरा आप आर एस अग्रवाल उलट जाओ, ठीक है। जो चैप्टर्स मैं बताऊंगा उतना पढ़ लेना, रिजल्ट हो जाएगा, मिठाई खरीद के खुद खा लेना, ठीक है, ये ध्यान रहे, क्योंकि पिछली बार भी बच्चों का यही रिजल्ट हुआ है। अर्थमेटिक, अलजेब्रा, ज्योमेट्रिक, ये आपको 8 लेवल तक पूछा जाएगा। बेसिकली क्या होता है, फॉर्मूला बेस्ड होता है, ठीक है। लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग सबसे इजीएस्ट पार्ट होता है, आपको ये करते जाना है। सबसे लास्ट में आपको ये दिख रहा होगा। तो इतना अगर कर लोगे, टाइमिंग ये है, टाइमिंग के हिसाब से ही क्वेश्चन इजी रहता है, ये ध्यान रखना है। कुछ क्वेश्चन उलझाएंगे आपको, कैसे परीक्षा देना है ये भी तो हम बताएंगे ना। बट क्लासेस की टाइमिंग ध्यान रखो, 3 PM में भी कभी कभी क्लासेज आएगी आपकी डिमांड के हिसाब से, 7 AM and 7 PM तो जरूर आएगा, और 8 से 9 भी हम सोच रहे हैं, तो सब क्लासेज आएंगी। पहले सिलेबस लिख लो, नोट कर लो भैया, समझ लो, ठीक है। इन्होंने भी यहाँ तो वही लिखा है कि आप डिजायरस यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे चेक कर लेना, अगर वो जनरल टेस्ट यूज कर रहे हैं तो करेंगे। तो समझ में आया, क्लियरली आया? कोई भी कंफ्यूजन हो तो कमेंट करके बताना है सर को। Thank you so much, bye for now.